Hardik pandya मैच जिताने के बाद भी गाली खा रहे हैं, लेकिन क्यों, बताएंगे आपको मैच की पूरी हाइलाइट्स, बस आप देखते रहो। पहले दोनों टी ट्वेंटी मैच में इंडियन टीम बैकफुट पर नजर आई थी, लेकिन तीसरे टी ट्वेंटी में जो गेम खेला है वो काबिल तारीफ है। ये मैच जीतना इंडियन टीम के लिए बहुत ज़रूरी था, क्योंकि ये मैच हार जाते तो सीरीज भी हाथ से निकल जाती। स्काई ने वन मैन आर्मी वाला काम करके दिखाया और टीम इंडिया को जीत की शुरुआत दी। खैर, मैच शुरू होता है टॉस से। वेस्टइंडीज़ ने टॉस जीता और पहले बैटिंग करने का फैसला किया। वेस्टइंडीज़ के ओपनर किंग्स और मेयर्स ने अच्छी शुरुआत की और 50 रनों की पार्टनरशिप की। इसके बाद मेयर्स 25 रन बनाकर अक्षर पटेल के हाथों आउट हो गए। चार्ल्स 12, निकोलस पूरन 20 और रोमन पोवेल ने 40 रन बनाए। वेस्टइंडीज़ की टीम 5 विकेट खोकर एक सौ उनसठ रन बनाने में कामयाब रही। अब में भारतीय टीम की शुरुआत अच्छी नहीं रही। पहले 2 विकेट बहुत ही जल्दी गिर गए थे। ईशान किशन की जगह मौका मिलने वाले यशस्वी जायसवाल सिर्फ 1 रन बनाकर आउट हो गए और लगातार तीसरे मैच में शुभमन गिल का बल्ला नहीं चला। गिल सिर्फ 6 रन बनाकर चलते बने। इसके बाद सूर्य कुमार यादव ने अपनी क्लास दिखाते हुए 44 गेंद में 83 रन बना दिए, जिसमें 10 चौके और 4 छक्के शामिल थे और इसमें उनका साथ दिया तिलक वर्मा ने, जिन्होंने नाबाद 49 रन बनाए। Hardik pandya ने 20 रन बनाए, लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया कि Hardik pandya के फैंस उनसे नाराज़ हैं, तो उसकी वजह यह है कि इंडियन टीम को जीत के लिए 1 रन चाहिए था और तिलक वर्मा को अपनी 50 पूरी करने के लिए भी सिर्फ 1 रन चाहिए था, लेकिन Hardik pandya ने 6 लगाकर मैच को जिता दिया। बस इसी वजह से Hardik pandya के फैंस नाराज़ हैं उनसे। लेकिन इन सब के बारे में आप क्या सोचते हैं यार, comment करके ज़रूर बताओ। और वीडियो अगर पसंद आए तो एक लाइक कर दो, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दो ताकि आने वाली कोई भी वीडियो की अपडेट आप लोग मिस ना कर सको। मिलते हैं नई वीडियो में।